साहा यहां पर देखने को मिलडा क्योंकि तो अप्रदान मन्तरी दोनों हातों से व्यक्ति का कैसे स्वागत होता है और विनम्रता से सभी कार्यकरता जनता का अभिवादन का स्विकार करते हुए आधनिय प्रदान मंत्री जी मंच की और बढ़ रहे हैं कि मोदी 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 तो ये तस्वीरें आप इस वक्त दिल्ली सित भाजपा मुख्याले से जहां प्रदान मंत्री नाइदर मोदी जीत के बाद पहुंचे हैं कारकरताओं के बीच में और NDA को इस फ़श्ट भहुमत मिला है हलाकि पिछले वार के प्रदेशन के मुकाबले तोड़ा कम तर है लेकिन सरकार बनाने में कोई दिक्कत नहीं है दोसों बहत्तर के जादोई आकले से आगे बढ़ते हुए NDA को समर्थन मिला सभी जनता का प्यार इसका अभिवादन का स्विकार करते हुए देश कोई प्रदान मंत्री पत के लिए तिस्री बार चुने गए हमारे आदर्निया नेता माननिया प्रदान मंत्री मोधी जी का जोरदार स्वागत हम सब मिलकर कर रहे हैं बीजेपी जिन्दाबाद NDA जिन्दाबाद NDA जिन्दाबाद NDA आदर्निया प्रदान मंत्री जी का माल्या अर्पर्ट करके माला पहना कर उनका स्वागत हम सब लोग करेंगे यह मैं आपसे निवी दिन करूँ कर आपे जिन अ कर भा म् 2020 सुच च समय लो जीन आप उग्र Wat प्रार प्रम हम अ श जिन तॉ सबने अर्च च देवीं सुच पर स कर प्र संब्स कर देए्व ख। स्वागत है वह स्वागत है कि अधरुन प्रधान मंत्री से निवेदन करूँगा कि वो देश को संबोधित करें आधरुनीय प्रधान मंत्री भारत माता की भारत माता की जाय जगनात जाय जगनात आपका यह स्ने आपका यह प्यार कि इस आथिरवाद के लिए कि मैं सभी देश वास्यों का रणी हूं आज बड़ा मंगल है और इस पावन दिन एंडिये की लगातार तीसरी बार सरकार बननी तय है हम सभी जनता जनार्दन के बहुत आभारी हैं देश वास्यों ने भाजबा पर एंडिये पर पूर्ण विश्वास जताया है आज की ये विजय दुनिया के सबसे बड़े लोगतंत्र की जीत है ये भारत के समिधान पर अटूट निष्ठा की जीत है ये विख्षिद भारत के प्रण की जीत है ये सबका साथ सबका विकास इस मंत्र की जीत है ये 140 करोड भारतियों की जीत है भाई और बैनों मैं आज देश के चुनाव आयोग का भी अभिनंदन करूंगा चुनाव आयोग ने दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव इतनी खुशलता के साथ संपन्द कराया करीब सो करोड मतदाता 11 लाग पोलिंग स्टेशन 1.5 करोड मतदान कर्मी 55 लाग बोटिंग मशीने हर करमचारी ने इतनी प्रतंड गर्मी में अपने दाईत्व को बखुबी निभाया हमारे सुरक्षा कर्मियों ने अपने करतव्य भाव का शांदार परिचय दिया भारत के चुनाव प्रोसेस चुनाव के इस पूरे सिस्टिम और चुनाव प्रक्रिया की क्रेडिबिल पर हर भारतिय को गर्व है इस केल पर चुनाव का इस एफिसंसी के साथ चुनाव का दुनिया में कहीं कोई उदारण नहीं है और मैं बेश्वाचियों को कहूंगा आगा मैं इनफ्लियंस को कहूंगा मैं ओपिनियन मेकर्स को कहूंगा बहारत की लोगतंत्र में के चुनावि प्रक्रिया की ताकत है एफिशन्सी है यह अपने आप में बहुत बड़ा गवरव का विश्य है भारत की पहचान को चार चान लगाने वाली बात है और ऐसे जो भी लोग हैं जो दुनिया में अपनी बात पहुचा सकते हैं उन सबसे मैं आगर करूँगा कि भारत के लोगतंत्र के इस सामर्थ को विश्व के सामने बड़े गर्व के साथ हमने प्रस्तूत करना चाहिए इस बार भी भारत में जितने लोगों ने मतदान किया वो अनेक बड़े लोगतांत्रिक डेशों की कूल आबादी से भी ज़्यादा है जम्मू कश्मीर के मतदाताओं ने इस चुनाव में रिकॉर्ड वोटिंग कर अभूत पुर्व उत्सा दिखाया है और दुनिया भर में भारत को ब्रदाम करने वाली जो ताकत हैं उनको आइना दिखा दिया है मैं देश के हर मतदाता को जनता जनार्दन को विजय के इस पावन पर्वपर आदर पुर्वग नमन करता हूँ मैं देश भर के सभी दलो सभी उमिद्वारों का भी अभिनंदन करता हूँ सभी की सक्रिय भागिदारी के बिना लोग तंत्र की विराठ सपलता संभव नहीं थी भाजपा के एंडिये के हर कारकरता साथी को भी मैं रजय से धन्यवाद करता हूँ साथियों इस चुनाव के इस जनादेश के कई पहलू है 1962 के बाद पहली बार कोई सरकार अपने दो कारकाल पूरे करने के बाद तीसरी बार वापस आई है राज्यों में जहां भी विदान सभा के चुनाव हुए वहां पर एंडिये को भव्यम विजय मिली है चाहे वो अरुनाचल प्रदेश हो आंद्र प्रदेश हो उडिसा हो या फिर सिक्किम और इन राज्यों में कॉंग्रेस का सुप्रा साब हो गया है मेरे पाथ डीटेल तो नहीं है लेकिन साथ उनको जमानत बचाना भी मुश्किल हो गया होगा भाजपा उडिसा में सरकार बनाने जा रही है और लोगसभाज चुनाव में भी उडिसा ने बहत्रीन प्रजर्शन किया है यह पहली बार होगा जब महाप्रभु जगनाती धर्ति पर बीजेपी का मुख्य मंत्री होगा बीजेपी ने केरला में भी सीट जीती हैं हमारे केरल के कारकरताओं ने बहुत बलिदान दिये हैं कई पीडियों से वो संगर्थ भी करते रहें जन सामान्य की सेवा भी करते रहें और पीडियों से मैं सालों से नहीं कह रहा हूं पीडियों से जिस ख्षन का इंतजार किया वो आज सफलता को चूमने लगी है तेला जना में हमारी संख्या दोगुणा हो गई है मद्यप्रदेश गुजरात चतिशगार दिल्ली उत्राखन हिमाचल ऐसे कई राज्यों में हमारी पार्टी ने लगभग क्लीन स्विप किया है मैं इन सभी राज्यों और अरुनाचल प्रदेश ओडिसा आंध्र प्रदेश और सिक्किम विदान सभा के मद्दाताओं का भी विशेस आभार व्यक्त करता हूं कि मैं राज्यों की जनता को भी स्वात दिलाता हूं कि केंद्र सरकार आपके विकास के लिए कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ेगी आंध्र प्रदेश में चंद्र बाबु नायडूजी के नेत्रुत्व में एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है बिहार में नितिश बाबु के नेत्रुत्व में भी एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है साथियों, दस वर्ष पहले देश ने बदलाव के लिए जनादेश दिया था तब देश ने हमें कि वो समय था देश निराशा की गर्त में डूप चुका था 2013-14 का कालखन देखिए देश निराशा की गर्त में डूप चुका था प्रेजाईल फायूद सब्दोसे में नवाजा जाता था हर दिन अख़बारों की हेडलाइन गोटालों से भरी रहती थी देश की हुआ पुरी अपने भविश्य के सबत में आसंकित हो गई थी ऐसे समय देश ने हमें निराशा के गहरे सागर से आशा के मोती निकालने का जिम्मा सोपा था हम सभी ने पूरी इमांदरी से प्रयास किया काम किया दोहजार उनीस में इसी प्रयास पर विश्वास व्यक्त करते हुए देश ने दोबारा प्रतंड जनादेश दिया इसके बाद एंडिये का दूसरा कारकाल विकास और विरासत की गारंटी बन गया दोहजार चोबिस में इसी गारंटी के साथ हम जन जन का आशिरवाद लेने देश के कौने कौने में गये आज तीसरी बार जो आशिरवाद एंडिये को मिला है मैं इसके सामने जनता जनारदन के सामने बिनाए भाव से नत्मस्तक हुए साथियों आज का यह पल नीजी तोर पर मेरे लिए भी भावुक करने वाला पल है मेरी मा के जाने के बाद यह मेरा पहला चुनाव था लेकिन सच मानिये देश की कोटी कोटी माताओ बहनों बेटियों ने मा की कमी मुझे खलने नहीं दी मैं पुरे देश में जहां जहां भी गया माताओं बहनों बेटियों ने अभूत पुर्वस्त ने और आशिरवाद दिया और यह आकड़ों में नहीं दिख सकता है देश के इतिहास में महिलाओं द्वारा बोटिंग के सारे मेरे रकोर्ड तूड़ गए है इस प्यार इस अपने पन को मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता है यह मेरे भावों में है यह मेरे मन मस्तित के कौने कौने में रचा बसा है देश की कोटी कोटी माता और बहनों ने मुझे नई प्रेरणा दी है साथियों पिछले दस साल में देश ने बहुत बड़े फैसले लिये हैं राश्ट प्रसम की भावना हमें असामान लक्ष हादिल करने का हौसला देती है यह हम में कुछ कर गुजनरे की इच्छा शक्ति उत्पन न करती है हमने दुनिया की सबसे बड़ी जन कल्यानकारी योजनाई चलाई आजादी के सब्तर साल बार बारा करोड लोगों को नल से जल मिला आजादी के सब्तर साल बार चार करोड गरीबों को पक्के घर मिले देश के असी करोड जरुरत मंदों को मुप्त राशन की सुविधा मिली करोडों गरीबों को पांच लाख रुपे तक के मुप्त इलाज की सुविधा मिली राष्ट प्रसम की इसी भावना की वज़त से जम्मु कश्मीर से 370 हटी GST और IBC जैसे रिफार्म हुए बैंकिंग रिफार्म हुए हमने राष्ट हित्कों हमेशा सबसे आगे रखा आप याद करिये कोरोना का इतना बड़ा संकट आया हमने वही फैसला लिया जो देश हीत में था जनहीत में था हमने हर दबाव से अलग हटकर कदम उठाया और इसी का नतीजा है कि आज भारत कि दुनिया की सबसे तेजी से विश्चित होती बड़ी एकॉनोमी है कि राष्ट्र प्रसम की यही भावना भारत को कि आत्मनिर्फर बनाएगी कि साथियों कि हमारे सामने एक महान संकल्प है विश्चित भारत का संकल्प है दस साल के बार लगातार तीसरी बार जनता जनादन का प्यार उनका अशिर्वार हमारा होस्ला बढ़ाता है हमारे संकल्प को नहीं मजबुदी देता है नहीं उर्जा देता है हमारे विरोधी एक जूट होकर भी उतनी सीटे नहीं जीत पाए जितनी इस लोगसबा चुनाव में अकेली बीजेपिने जीती है मैं देश के कौने कौने में उपस्तित बीजेपि के कारकरताओं को कहूंगा देश वाच्छों को कहूंगा आपकी मेहनत इतनी गर्मी में आपका बहाया पसीना यह मोदी को निरंतर काम करने की प्रेरणा देता है और मैं देश वाच्छों के दुमारा दोहराना चाहता हूं अगर आप दस गंटे काम करेंगे तो मोदी अठारा गंटे काम करेंगा आप दो कदम चलेंगे तो मोदी चार कदम चलेंगा हम भारतिया मिलकर चलेंगे देश को आगे बढ़ाएंगे तीसरे कारकार में देश बड़े फैसलों का एक नया अध्याय लिखेगा और यह मोदी की गारंटी है साथियों एंडिये सरकार की प्रतिबद्दता हमेशा ही समाज के हर छेत्र और हर बर्ग के विकास की रही है बीते दस वर्थव में हमने 25 करोड लोगों को गरीबी से बहार निकाला है और इसमें एक बड़ी संख्या स्थी स्थी ओबिसी की है हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक गरीबी देश के अतीत का हिस्सा न हो जाए बुमन लेट डेवलप्मेंट हमारी सरकार के गवर्णनेंस मोडल के केंद्र में रहा है स्पॉर्ट से स्पेस और एंट्रप्रेणर स्थिप तक हम हर छेत्र में माताओं बहनों बेटियों को नए आउसर देने के लिए काम करेंगे बीते दस वर्षों में आपने देखा है हमने मेडिकल कॉलेज के संग्या दो गुनी की है एम्स की संग्या तीन गुनी की है स्वरोजगार और स्टार्ट उस में अइतियासिक बड़ोत्री हुई है हमने भारत को दुनिया का सब दूसरा सबसे बड़ा मोबाइल मैनुफेक्चर बनाया है अब इलेक्ट्रोनेट्स सेमिकंडक्टर और ऐसे नए सेक्टर्स में और तेजी से काम किया जाएगा हमने देश के डिफेंस प्रोडक्शन और एक्सपोर्ड को बढ़ाने का प्यास किया है हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक देश का डिफेंस सेक्टर आत्मन निर्भर नहीं बन जाता हम अपने युवाओं को सिख्षा रोजगार स्वरोजगार हर क्षेत्र में ससक्त करेंगे किसानों के लिए बीच से बाजार तक आदुनिक नीतियों को बनाने का काम और प्रास्पिक्ता पर होगा बलहन से लेकर खाड्य तेल तक हम अमारे किसानों को हर छेत्र में आत्मन निर्भर बनाने के लिए काम करते रहेंगे साथियों आने वाला समय ग्रीन एरा है हरीत युक का है आज भी हमारी सरकार की नीतियां प्रगती प्रक्रती और संस्क्रती के समागम की है हम ग्रीन इंडिस्ट्रियाजेशन पर निवेश बढ़ाएंगे ग्रीन एनर्जी हो या फिर ग्रीन मोबिलिटी हम भारत को सबसे आगे ले जाएंगे भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी एकौनमी बना लिक लिए एंडिये सरकार पूरी शक्ति से काम करेगी भाई और भेनों आज का भारत वैश्विक समाधान का हिस्सा भी बन रहा है हमने कोरोना के दोरान देखा है कि कैसे भारत की वैक्सिन केपिसिटी ने दुनिया को संकर से बताने में मदद की हमारे चंद्रयान ने चंद्रमा के साउथ पोल पर लेंडिंग करके स्पेस एक्स्प्रोरेशन के नए रास्ते खोले है क्लाइमेट चेंज से लेकर फूड सिकूरिटी तक जो भी विशय दुनिया के सामने है भारत उनके लिए काम करना अपनी जिम्मेदारी समझता है भारत ग्लोबल सप्लाइज चेन को स्टैबिलिटी और डाइवर्सिटी देना भी अपना दाईत्व समझता है इसलिए भारत आज विश्व बंधू के रुपे सबको गले लगा रहा है मुझे विश्वास है मजबुद भारत मजबुद दुनिया का एक मजबुद स्टम्ब सिद्ध होगा साथ्यों 21 सदी के भारत को आगे बढ़ना है तो उसे करप्षन पर भी लगातार तेज प्रहार करना ही होगा डिजिटल इंडिया और टेक्नोलोजी ने करप्षन का नेक रास्ते बंद किये है लेकिन ये भी सच है कि करप्षन के खिलाब लड़ाई दिनों दिन कठीन हो रही है राज नीतिक स्वार्थ के लिए जब करप्षन का महिमा मंदन सुरू हो जाए और इसमें निरलज्जता की सारी हदे पार हो जाए तब करप्षन को बहुत ताकत मिल जाती है इसलिए तीसरे कारिकाल में एंडिया सरकार का बहुत ज़्यादा जोर हर तरह के करप्षन को जड़ से उखाड ठैकने का होगा भाई और बहनों भाजपा के हर कार करता के लिए हमेशा से दल से बड़ा देश रहा है सेवा भाव से बड़ी राजनीती कोई नहीं हो सकती है इसलिए हमें सेवा भाव को सर्वोपरी रखने की प्रंपरा को निरन्तर मजबूत कर रहा है भाजपा का कार करता जना कांख्याओं जन भावनाओं और जन अपेक्षाओं का प्रत्रीलित्व करता है और यह हम कभी भोल नहीं सकते हैं जरूरी है कि समाज के हर वर्ग से और हर व्यक्ति से हम निरंतर संबाद करते रहें साथ्यों कुछी दिनों में देश छत्रपति सिवाजी महराज के राज्या विशेक की तीन सो पचासवी वर्षगांट बनाएगा उनका जीवन अपने आप में इस बात की प्रेणा है कि देवपत पर अड़ी कैसे रहा जाता है अपने धेपत्में भी हमारी महनत में कोई कमी ना रहे हम पुरी निस्टा से पुरी मांदारी से देश की सेवा करते रहें हमारे जीवन के बहुत बड़ी कसोड़ी होनी चाहिए हम सभी मिलकर देश के लिए काम करें हम देश हित को सर्वोपरी रखें तभी हम अपने लक्षों को हासिल कर पाएंगे हमारा सम्विधान हमारी गाइडिंग लाइट है इसी साल हमारे सम्विधान के 75 वर्ष पुरे होने जा रहे है केंद्र की एंडिये सरकार सभी राज्जों के साथ चाहे वो किसी भी दल की क्यों नहों मिलकर काम करेंगी विच्सित भारत के लख्ष के लिए हम खुब महनत करेंगे जम कर महनत करेंगे हमारे पास रुकने का थमने का समय नहीं है यह राश्ट नीति के लिए एक जूट होकर आगे बढ़ने का समय है विच्सित भारत के हमें निरंतर बड़े फैसले लेने है भारत के उजबल भविश के लिए उत्तम फैसले भी लेने है छे दसक के बाद देश के मसदाताओं ने एक नया इतिहास रचा है छे दसक बाद किसी गड़बंदन को एंडिये को लगातार तीसरी बार देश की सेवा करने का आउसर दिया है जनता जनादन के साथ विश्वास का यह अटूत रिस्ता यह लोग तंत्र की बहुत बड़ी शक्ति है आपका आशिरवाद नए उत्सा नए उमंग के साथ काम करने की हमारी उर्जा है मैं हमारे अध्यक्ष सिमान नड्डा जी और संगठन की केंद्र की टीम संगठन की राज्यों की टीम जिले की टीम मंदल की टीम बूथ लेवल की कमिटी हो या पन्ना प्रमूद नड्डा जी के नेत्रुत्व में अने चुनावतियों के बीच जिस हिम्मत के साथ जिस समर्पर भाव से राश्ट्र प्रथम के मंत्र को जीते हुए इस चुनावी जंग में एंडिये को विजाई दिलाई हैं विह सब के सब अनेक अनेक अभिनंदन के पात्र हैं मैं आज देस वासियोंने मत पर बहुत-बड़ी क्रुपा की है भारतिय जंता पार्टी पर बहुत बड़ी क्रुपा की है एंडिये पर बहुत बड़ी क्रुपा की है सद्धपुर्वक नमुन करता हूं मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की बंदे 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 अजय को सबका बहुत बहुत दन्यवाद एक जीत के बाद सिस्वी पार की सरकार के बाद एक बड़िया मार्जर्शन जो हमको प्राप्त हुआ है हम सभी इस विचार को लेकर फिर से अपने बूत पे मंडल में शक्ति केद्र में जाएंगे पत्सीती दस्वीरें आप देख रहे थे बीजेपी पुख्याले से जहां पुधार मंतरी का संबोधन और रितू सबसे बड़ी बात सबसे शुरुआत में लोगने कहा कि कर दो दो हमाने कि अजा कि और रितू जाएंगे